जानेंगे laxmi organic share को लेकर।
सर मेरे पास laxmi organic है जो मैंने काफी टाइम दिसंबर 2021 से लिया हुआ है।
हम्म।
और ये मेरा 70 शेयर है 415 की रेट पे, तो ये मुझे क्या करना चाहिए? अभी तक प्रॉफिट नहीं आया तो इसको सेल कर दूं या होल्ड रखूं?
हम्म, स्वाति जी, इसके नंबर उस समय पे बहुत ज़बरदस्त आए थे, जिसकी वजह से लिस्ट हुआ था और लिस्टिंग के बाद दो सौ रुपये सीधे चार सौ रुपये चला गया था।
हाँ
और तब आपने शायद हाँ आपने ऊपर के लेवल पे थोड़ा सा ले भी लिया।
सर ये 415 की रेट पे है मेरा, 415। जी जी सर, 415 की रेट पे लिया था सर मैंने।
तो अगर आपको अभी राहुल जी बोले कि थोड़े समय आप होल्ड कर सकते हो तो आप कर सकते हो ना, कोई दिक्कत तो नहीं है उसमें?
सर जी सर, जी सर, कोई दिक्कत नहीं है सर।
ओके, तो राहुल जी, laxmi organics, उम्मीद थी laxmi आने की, आई नहीं अभी तक इसमें, क्या करना चाहिए? चार सौ पंद्रह रुपए के दाम पे खरीदारी है, सत्तर शेयर है, डेढ़ सौ रुपए पर शेयर का घाटा है, नंबर्स अब थोड़े से ठीक होने शुरू हुए हैं इस कंपनी के, क्या करें?
जी बिल्कुल सुमित जी, बिल्कुल आपने ठीक कहा, नंबर्स थोड़े से अब इम्प्रूव होने चालू किए हैं, बट देखिए स्टॉक एक साइडवेज कंसोलिडेशन में ट्रैवल कर रहा है स्वाति जी, और, और अगर आप थोड़ा सा और लंबे समय के अगर चार्ट्स अगर देख पाए या मैं आपको सुझा पाऊं तो देखिए 2021 से जो गिरावट जिसमें शुरू हुई है वो अभी तक कवर नहीं हो पाई कहीं ना कहीं तक, और लगातार नीचे की ओर ही ये फिसलता जा रहा है। प्राइस बैंड के हिसाब से जो वॉल्यूम अभी एट प्रेजेंट है इन Levels पे वो भी काफी लो नजर आती है। तो मेरा मानना है कि आप इसमें समय ज्यादा ना बिताते हुए अगर स्टॉक के अंदर कोई भी बाउंस मिलता है तो आप वहां से एग्जिट इसमें से लें और किसी बेहतर कंपनी में निवेश करें जहां पे आप लंबे समय के लिए एक अच्छा, एक, एक अच्छे पोटेंशियल के साथ में आपकी कमाई भी हो सकती है और जो इस स्टॉक के अंदर लॉस हुआ है वो भी आपका रिकवर हो सकता है। तो मेरा मानना है कि आप थोड़े इंतजार करने के साथ में जैसे ही इसमें कोई उछाल आए तो आप वहां पे एग्जिट लें laxmi organics से।
सर इसमें और ऐड करना है?
जी स्वाति जी, मुझे नहीं लगता कि यहाँ पे आपको ऐड करना चाहिए। देखिए ऑल्दो परफॉर्मेंस इंप्रूव हो रही है बट अभी तक जो टेक्निकल चार्ट्स हमें सुझा रहे हैं वो इसमें ऑन द नेगेटिव साइड ही हैं, और यहाँ पे जब तक स्टॉक दो सौ अस्सी, दो सौ नब्बे के ऊपर क्लोजिंग नहीं देगा वहां तक हमें इसमें हमें लगातार बिकवाली ही हावी होती हुई दिखेगी। तो मेरा मानना है कि अगर आपके पास में लंबी अवधि का अगर समय है तो आप दो सौ अस्सी, दो सौ नब्बे का लेवल जैसे ही क्रॉस होगा वहां पे आपको एक अच्छी उछाल मिल सकेगी जहां पे आपको अपनी एग्जिट प्लान करनी चाहिए। ऑन द डाउन साइड मुझे लगता है कि जिस तरीके का पैटर्न बना हुआ है ऑन द डाउन साइड काफी ज्यादा मुझे लगता है कि ये जा सकता है। अगर दो सौ चालीस के नीचे ट्रेड करना चालू करेगा तो वहां से एक इसमें काफी हावी आपको सेलिंग प्रेशर आता हुआ बनता हुआ दिखेगा।
इनफैक्ट क्योंकि राहुल जी वो आईपीओ के जोन्स भी थे तो वहां से शायद सप्लाईज और बढ़ सकती है आईपीओ की, तो लेकिन अदरवाइज अभी तो आप बने रहो स्वाति मैम, कोई भी तेजी मिले आप अकॉर्डिंगली उसके लिए कॉल लेना, नया एडिशन मत करो, ये राहुल जी कह रहे हैं, लेकिन हाँ बने रहो, दो सौ अस्सी के ऊपर निकल सकता है। वैसे भी केमिकल स्पेस में जो बिकवाली थी वो ऑलरेडी बहुत देख चुके हैं हम, चाहे वो बड़े प्लेयर हों एसआरएफ जैसे, अतुल जैसे, या छोटे प्लेयर हों जुबिलेंट इंग्रेविया जैसे या laxmi organic जैसे, इन सब में ही सेलिंग थोड़ी सी अब थमी है और स्टेबल हो रहे हैं ये, तो इसलिए आप डाउन साइड की तो उम्मीद थोड़ी कम है, लेकिन आप एटलीस्ट अभी तो बने रह सकते हो इसके अंदर, बाकी मार्केट पर डिपेंड करता है।